कई भारतीय Ram Mandir के उद्घाटन का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जो अब कुछ ही दिन दूर है। यहाँ Ram Mandir उद्घाटन समारोह के बारे में कुछ दिलचस्प अपडेट दिए गए हैं। Ram Mandir के garbhagriha का निर्माण 8 जनवरी 2024 को पूरा हो चुका है। मंदिर के प्रवेश द्वार पर सोने के दरवाजे लगाने का काम शुरू हो गया है। ऐसे तेरह दरवाजे लगाए जाएँगे। ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया कि Ram Lala की मूर्ति चार दशमलव तीन फीट ऊंची है और इसका वजन करीब डेढ़ टन है। इसमें एक छोटा सा मुकुट और एक प्रभामंडल है। मूर्ति गहरे रंग की है, जैसा कि Ramcharitmanas और Valmiki Ramayana में वर्णित है। मूर्ति की पूजा प्रक्रिया 16 जनवरी 2024 को शुरू होगी और मूर्ति 18 जनवरी 2024 को garbhagriha में स्थापित की जाएगी और फिर 22 जनवरी 2024 को बड़ी प्राण प्रतिष्ठा पूजा होगी। Ayodhya के महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा Ayodhya धाम का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने दिसंबर 2023 में किया था। आने वाले दिनों में स्वच्छता का कुंभ मेला मॉडल लागू किया जाएगा ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि Ayodhya सबसे स्वच्छ और सुंदर दिखे। नागपुर के Chef Vishnu Manoha ने कई रिकॉर्ड तोड़े हैं और उन्हें सबसे अच्छा शेफ माना जाता है। वह 22 जनवरी 2024 को विशाल कढ़ाई में 7000 किलो राम हलवा तैयार करेंगे। इसके बाद प्रसाद डेढ़ लाख से अधिक भक्तों और वीआईपीओ के बीच वितरित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की है कि 22 जनवरी 2024 को पूरे यूपी के सभी स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। इसके अतिरिक्त 22 जनवरी 2024 को शुष्क दिवस होगा और मास्क की अनुमति नहीं होगी। असम, राजस्थान, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ ने भी शुष्क दिवस घोषित किया है।
Ram Mandir में 2400 किलो वजनी, चार फीट ऊँचा और पाँच फीट चौड़ा घंटा, जिसकी कीमत करीब 25 लाख रुपए है, लगाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के जेलसर में चार वर्षों से तैयार की गई इसे 8 जनवरी 2024 को एक शोभा यात्रा में Ayodhya पहुँचाया गया था। हर कोई जानता है कि अगरबत्ती आमतौर पर छोटी या लंबी होती है, लेकिन ये असाधारण है। ये 108 फीट लंबी और 3610 किलो वजनी है। इसे गाय के गोबर, घी, फूल, आयुर्वेदिक उत्पादों और जड़ी बूटियों से बनाया गया है। इसे गुजरात के किसानों और स्थानीय निवासियों द्वारा बनाया गया है। ये Ayodhya पहुँच गई है और 50 किलोमीटर के इलाके को अपनी खुशबू से महकाएगी। माना जाता है कि भगवान राम की पत्नी सीता का जन्म नेपाल में हुआ था। 500 लोगों ने 3000 वस्तुएँ उपहार में दी, जिनमें चांदी के जूते, आभूषण, फल, मिठाई, कपड़े आदि शामिल हैं। नेपाल के राम जानकी मंदिर के पुजारी पंडित राम रोशन दास ने सभी उपहारों को 30 वाहनों में ले जाकर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को सौंप दिया। Ram Mandir के उद्घाटन समारोह में के निमंत्रण कार्ड सभी मेहमानों को हाथों हाथ दिए जा रहे हैं। निमंत्रण कार्ड में मंदिर की एक भव्य छवि है और इसमें राम जन्मभूमि आंदोलन में शामिल कुछ प्रमुख लोगों की संक्षिप्त प्रोफाइल शामिल है। मंदिर ट्रस्ट की आमंत्रित सूची में 7000 से अधिक लोग शामिल हैं, जिनमें सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, अमिताभ बच्चन, मुकेश अंबानी, गौतम अदानी आदि शामिल हैं। इकबाल अंसारी Ayodhya भूमि विवाद मामले में विवादियों में से एक थे।
अंसारी ने पहले कहा था कि मुस्लिम समुदाय Ram Mandir मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट के 2019 के फैसले का सम्मान करता है। उन्हें भी आमंत्रित किया गया है और संभवतः वे इसमें शामिल होंगे। यूपी सरकार ने सभी जेल अधीक्षकों को इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में कैदियों की भागीदारी के लिए उद्घाटन समारोह का सीधा प्रसारण आयोजित करने का निर्देश दिया है। राज्य सरकार ने कैदियों को श्री हनुमान चालीसा और सुंदरकांड वितरित करने की भी घोषणा की है। गोरखपुर में गीता प्रेस को प्रत्येक पवित्र पुस्तक की पचास हजार प्रतियों का ऑर्डर दिया गया है। आने वाले दिनों में स्थानीय लोगों और पर्यटकों के लिए प्रदूषण मुक्त, सुगम्य और किफ़ायती यात्रा सुनिश्चित करने के लिए उबर ने Ayodhya में इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा सेवाएँ शुरू की है। हरिद्वार के चौधरी चरण सिंह घाट पर एक बड़ी फ्लोटिंग स्क्रीन लगाई जाएगी और पूरे समारोह का सीधा प्रसारण दिखाया जाएगा। अमेरिका के विश्व हिंदू परिषद द्वारा अमेरिका के 10 राज्यों में Ram Mandir को प्रदर्शित करने वाले 40 से अधिक बिलबोर्ड लगाए गए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, बरेली के किन्नर समुदाय भी, जो आमतौर पर नवजात शिशुओं के माता-पिता से पैसे लेने पर जोर देता है, ने घोषणा की है कि वे 22 जनवरी 2024 को जन्म लेने वाले बच्चों को आशीर्वाद देने के लिए माता-पिता से पारंपरिक पैसा नहीं लेंगे। मॉरिशस में बहुत सारे हिंदू मंदिर हैं। मॉरिशस सरकार ने हाल ही में 22 जनवरी 2024 को प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दौरान हिंदू सार्वजनिक कार्यालय कर्मचारियों को दो घंटे का अवकाश दिया है। मॉरिशस जैसे विदेशी देश भी हिंदू कर्मचारियों के समारोह में शामिल होने के लिए समर्थन दे रहे हैं। क्या आपने सूची देखी? क्या यह अद्भुत नहीं थी? उद्घाटन समारोह को लेकर हर कोई उत्साहित है। क्या आप 22 जनवरी 2024 को Ayodhya में होंगे? अगर हाँ, तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए।